देखिए, अगर आपको गाड़ी फाइनेंस कराना हो या personal loan लेना हो, सबसे पहला लोन एप्लीकेशन का नाम आता है shriram finance का। इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत ही आसानी से आपको 20 लाख तक की लोन अमाउंट मिलने की चांसेस रहती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको shriram finance से लोन अप्लाई करने का फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ। लोन अप्लाई करने के लिए क्या क्या आपको डॉक्यूमेंटेशन देने होंगे, कितने इंटरेस्ट रेट पे करने होंगे, लोन चुकाने के लिए कितने मंथ का टेनर मिल जाता है, क्या टर्म एंड कंडीशन मिल जाता है, ये सब सारी चीज आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो फिर चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को कि कैसे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जो भी लोन अमाउंट मिलता है उसको अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं।
shriram finance के अंदर लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ से लोन अप्लाई वाले पेज पे पहुंच जाएंगे। आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिल जाता है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि आपके यहाँ पे personal loan भी मिल जाता है। यहाँ पे बहुत सारे आपको लोन का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि business loan, personal loan, vehicle loan. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नीचे में आपको कुछ कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ पे कैलकुलेट भी कर सकते हैं। personal loan वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको बीस हजार से लेके पंद्रह लाख तक की लोन बहुत ही आसानी से मिल सकती है। वहीं इंटरेस्ट रेट की बात करें तो आपको यहाँ पे बारह परसेंट से लेके बयालीस परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट आपको यहाँ पे देना पड़ सकता है। वहीं टेनर की बात करें तो आपको यहाँ पे एक साल से लेके पांच साल यानी साठ महीना तक का समय मिल जाता है लोन को चुकाने के लिए। तो आप एक बार ये सब सारी डिटेल चेक करेंगे और नीचे में अप्लाई now का बटन मिलता है, अप्लाई now वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपके यहाँ पे तीन स्टेप मिल जाते हैं, तीन ऑप्शन को फिल करना होता है, जिसमें कि सबसे पहले आपसे आपकी मोबाइल नंबर मांगी जाती है। यहाँ पे आप ध्यान में रखिएगा, जो भी आपके आधार कार्ड से फोन नंबर लिंक होता है वही नंबर फिल करेंगे। पिन कोड आप अपने आधार कार्ड के अनुसार पिन कोड फिल करेंगे। आपके यहाँ पे जितने भी अमाउंट चाहिए होगा आप उस अमाउंट के यहाँ पे फिल कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे पच्चीस हजार से लेके पंद्रह लाख तक की अमाउंट को आराम से फिल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे में आपको अप्लाई now का बटन मिलता है, डिटेल फिल करेंगे और आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अप्लाई now पे क्लिक करेंगे तो फिर आपके नंबर पे एक ओटीपी सेंड करा जाएगा, आप उस ओटीपी को यहाँ पे अलाउ करके फिल कर लेंगे और नीचे में यहीं पे आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड का बटन मिलता है, ओटीपी आप यहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। तो आपके यहाँ पे टोटल तीन स्टेप मिल जाते हैं लोन को कंप्लीट करने के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले स्टेप में आपसे पर्सनल डिटेल पूछी जाती है। आप यहाँ पे अपना सबसे पहले आपकी पैन नंबर मांगी जाएगी, पैन नंबर फिल करेंगे और नीचे में कंटिन्यू वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही पैन नंबर फिल करते हैं यहाँ पे आपकी ऑटो पैन डिटेल वेरीफाई होने लगती है। आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे पर्सनल डिटेल खुल के मिल जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पैन कार्ड के अनुसार हमारे यहाँ पे नाम ट्रैक कर ली गई है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहीं पे मिल जाता है, डेट ऑफ बर्थ यहीं पे मिल जाता है, आपकी जेंडर मिल जाता है। यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी मांगी जाती है, ध्यान में रखिएगा जो भी आपकी ईमेल आईडी आपके सिविल से लिंक होता है वही ईमेल आईडी फिल करेंगे। उसके बाद नीचे में ही आपको यहाँ पे लोन टेनर का ऑप्शन मिल जाता है, जितने भी मंथ के लिए आपको यहाँ पर लोन लेना होगा, जैसे कि चौबीस मंथ, छत्तीस मंथ, अड़तालीस मंथ, साठ मंथ, आपको जितने भी मंथ का लोन अमाउंट चाहिए होगा आप अपना टेनर सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने केवाईसी डिटेल का पेज खुल के मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपकी एड्रेस डिटेल आपसे मांगी जाती है, जिसमें कि सबसे पहले address line one, address line two, आप अपना area name, pin code, city, स्टेट वगैरह फिल करेंगे। नीचे में फिर आपके यहाँ पे पूछी जाती है जो आपके ऊपर वाली एड्रेस है वही आपकी परमानेंट एंड करंट एड्रेस है होगा, तो यहाँ पे बॉक्स में टिक करेंगे। आपकी फिर से यहाँ पे रेसिडेंट डिटेल मांगी जाती है, अगर आपका कुछ और होगा तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अदरवाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू का बटन मिल जाता है, कंटिन्यू वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद नीचे में आपसे यहाँ पे रेसिडेंशियल डिटेल पूछा जाता है, जिसमें कि पूछा जाता है कि क्या ये जो आपका एड्रेस है आपका सेम एड्रेस है, यस करेंगे। आपकी रेसिडेंटल टाइप पूछी जाएगी, अपनी होगी तो वन करेंगे, रेंट पे रहेंगे तो रेंट करेंगे। आपसे पूछा जाएगा कि आप कितने समय से यहाँ पे वास कर रहे हैं, आपको यहाँ पे आठ साल से ज्यादा का समय मिल जाता है, आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे में आपको पेशेंट टाइप का ऑप्शन मिलता है, सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे तो सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करेंगे, सैलरीड होंगे तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे, प्रोफेशनल होंगे तो आप यहाँ पे प्रोफेशनल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू का बटन मिलता है, सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने thank you का मैसेज आता है, आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है, मतलब कि आपके यहाँ पे लोन एप्लीकेशन सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है। आप थोड़ा सा वेट करेंगे, आपको यहाँ पे shriram finance के द्वारा कोई भी एक एजेंट यहाँ पे आपसे कनेक्ट होकर बताता है कि आपके यहाँ पे लोन अप्रूव होती है या फिर आपके यहाँ पे लोन डिस्क्वालीफाई कर दी जाती है। ध्यान पे रखिएगा, अगर आपकी सिबिल अच्छी खासी होती है तो आपको यहाँ पे लोन अप्रूव होता है। लोन अप्रूवल होने के बाद आपके यहाँ पे आगे की प्रोसेस के लिए आपको यहाँ पे मेल के द्वारा या फिर मैसेज के द्वारा लिंक मिल जाते हैं, आप उसी के लिंक के अनुसार आप यहाँ पे आगे का कार्यक्रम कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे आगे में बैंक डिटेल वेरीफाइड करना होगा, आप अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट करेंगे और आपको यहाँ पे ई कंप्लीट करना होगा। ये तीन स्टेप कंप्लीट करेंगे, आपका जो भी पैसा मिलता है पांच हजार, दस हजार, पच्चीस हजार या दो लाख, चार लाख जितना भी मिलेगा, आप जो भी अपना बैंक का डिटेल देते हैं उसमें ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके shriram finance के द्वारा लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको यहाँ पे एक सक्सेसफुली लोन मिल जाता है। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।